Welcome friends, crazy analysis trick में स्वागत है। आज हम जैन धर्म के प्रमुख तीर्थंकर कौन कौन थे, सभी 24 तीर्थंकरों को देखेंगे, नाम याद करेंगे और उनका प्रतीक क्या था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि इस तीर्थंकर का प्रतीक क्या था। आगे देखते हैं ऋषभनाथ, इनका प्रतीक था बैल, सांड कह सकते हैं, तो इनका प्रतीक बैल था। अब ऋषभ से अब वृषभ राशि सुने होंगे नाम, वृषभ राशि, वृषभ राशि का मतलब ही होता है बैल। तो वृषभनाथ का, ऋषभनाथ का प्रतीक था, प्रतीक चिन्ह बैल था। अजीतनाथ, इनका प्रतीक था हाथी, ये दूसरे तीर्थंकर थे। तो अजीत में है जीत और हाथी। अब राजा लोग क्या करते थे, हाथियों के बल पर बड़े बड़े युद्ध जीत लेते थे। राज युद्ध में जिसके पास ज़्यादा हाथियां होती थीं वो ज़्यादा युद्ध जीत पाता था। वैसे घोड़े से भी जीतते, लेकिन हाथियां मुख्य रूप से मानी जाती थी। अजीतनाथ का प्रतीक चिन्ह हाथी। संभवनाथ, संभवनाथ का अश्व था, घोड़ा था प्रतीक। तो संभवनाथ से समझिएगा शंभुनाथ, शंकर भगवान। कभी शंकर भगवान घोड़े पे बैठे हैं? नहीं बैठे हैं, वो तो बैल पे बैठते थे। फिलहाल यहाँ पे घोड़ा है संभवनाथ। कभी शंभुनाथ घोड़े पे नहीं बैठे हैं, लेकिन संभवनाथ का प्रतीक चिन्ह था घोड़ा। अभिनंदन नाथ, इनका था बंदर, चौथे तीर्थंकर थे। अभिनंदन मतलब स्वागत करना समझिएगा, और बंदर में है लास्ट में दर। अगर कोई भी दर पे आ जाता है, दरवाजे पे आ जाता है, तो भारी भारतीय सभ्यता के तहत उसका अभिनंदन वादन किया जाता है। पांचवें तीर्थंकर सुमतिनाथ और चकवा, चकवा पक्षी होता है, ये इनका प्रतीक चिन्ह था। सुमति में है मति, अब चकरा जाती है मति लोगों की। सुमति मतलब मति समझिएगा, माइंड चकरा जाता है लोग, तो चकवा सुमति नाथ का प्रतीक था चकवा। पद्म प्रभु, पद्म प्रभु जो तीर्थंकर थे छठवें नंबर के थे, इनका कमल था। अब पद कमलों से नाम सुने ना, पद कमलों से, तब पद्म प्रभु कमल हो गया इनका प्रतीक चिन्ह। सुपार्श्वनाथ, साथियां या स्वास्तिक का चिन्ह जो है इनका प्रतीक चिन्ह था। सुपार्श्व, सु मतलब बहुत अच्छा, पार्श्व मीन्स पार, सारथी या साथ में रहने वाला। पार्श्वनाथ होते थे कृष्ण भगवान, तो सुपार्श्व, सुपार्श्व मतलब अच्छा सार, जो पार्श्व होगा साथ में रहने वाला, उसे क्या हो, साथियां, साथी ही बोलते हैं ना, वो हमारे स्वास्थ्य की हमेशा फिक्र करता रहता है। तो साथियां सुपार्श्वनाथ का प्रतीक था।
चंद्रप्रभ, चंद्रप्रभव जो थे इनका चंद्रमा था, तो ये तो सेम सेम है, चंद्रमा प्रतीक है चंद्रप्रभा ना जो तीर्थंकर थे आठवें नंबर के। नौवें नंबर के थे पुष्पदंत, इनका जो प्रतीक था मगर, मगरमच्छ और दंत, मगरमच्छ की दांतें बड़ी बड़ी होती है और उसी में उसका पूरा पावर होता है मगरमच्छ के, तो दंत मगरमच्छ, दंत मगरमच्छ, पुष्पदंत का प्रतीक चिन्ह था दंत। जो दसवें नंबर के थे शीतलनाथ, इनका था कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष। अब शीतल वृक्ष हमें क्या देते हैं? शीतलता देते हैं, फल भी देते हैं और शीतलता भी देते हैं। हर व्यक्ति जब धूप में से आता है तो कहाँ जाता है? वृक्ष के पास, थोड़ा उसको शीतल ठंडी मिलती है। ग्यारहवें नंबर के हैं श्रेयांसनाथ, गैंडा, इनका प्रतीक चिन्ह था गैंडा जो जानवर होता है। श्रेयांश मतलब श्रेय समझिएगा, किसी को श्रेय दिया जा रहा है, और गैंडा से समझिएगा गंदा, तो कोई गंदा श्रेय लेना चाहेगा क्या? बढ़िया श्रेय है तो ठीक है, गंदा श्रेय नहीं लिया जा सकता है, नहीं लेने का इच्छा करता है लोगों को, तो श्रेयांश समझिएगा गंदा श्रेय नहीं लेते हैं, मतलब गैंडा श्रेयांश नाथ का। वासु पूज्य, इनका जो था भैंसा था, ये बारहवें नंबर के हैं। काफ़ी एग्जाम में पूछता है कितने नंबर के, मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसमें सभी नंबरिंग सीरियल वाइज हो जाएगी तीर्थंकरों की, आप लोग याद कर लीजिएगा। फिलहाल आज याद करिए इनका प्रतीक चिन्ह क्या था। वासु पूज्य भैंसा है, तो वासु से समझिएगा वाह वाह करके भैंसा चिल्लाता है ना, भैंस चिल्लाती है ना, वासु पूज्य वाह वाह करके चिल्लाती है, तो कौन चिल्लाता है? भैंसा। तो भैंसा हो जाएगा वासु पूज्य का, वासु पूज्य, वाह वाह मतलब वासु पूज्य। विमलनाथ, ये सूकर था, सूकर सुअर जो पिग, पिग इनका प्रतीक चिन्ह था। विमल मीन्स होता है कोई मैल ना हो, स्वच्छ, और सूकर तो हमेशा मैल में रहती है। सूकर ऐसा जानवर है जो हमेशा गं-, गंदा या मैल में ही रहना पसंद करता है, ये तो अपोजिट हो गया। तो विमलनाथ सूकर, विमलनाथ सूकर, तो सूकर जब होगा तभी ना विमल होंगे। अनंतनाथ सेही, सेही या शाही एक जानवर होता है, उसके शरीर पर बड़े बड़े कांटे होते हैं, तो अनंतनाथ का जो प्रतीक चिन्ह था सेही था। अब सेही से समझिएगा सही, सही या सत्य समझिएगा, कोई चीज सही है सत्य है। अनंत, उसका अंत नहीं होता है, सत्य की जीत और असत्य की हार, तो सत्य अनंतनाथ मतलब अनंत होता है, सेही मतलब सही, तो अनंतनाथ का सेही या शाही था प्रतीक चिन्ह। धर्मनाथ पंद्रहवें नंबर के हैं, वज्रदंड, वज्र मतलब हड्डी, हड्डी का दंड, दंड, डंडा था ये मारने वाला, तो वज्रनाथ, वज्र दंड धर्मनाथ का। तो धर्म, जब धर्म की रक्षा की बात आती है तो नाथ मतलब भगवान क्या कहते हैं, धर्मनाथ। वज्र प्रहार करते हैं लास्ट में, वज्र प्रहार करते हैं जिससे राक्षस मर जाते थे। धर्मनाथ का जो प्रतीक चिन्ह था वज्र दंड था। शांतिनाथ, ट्रिक समझिएगा, मृग है, हिरण, इनका प्रतीक चिन्ह। और शांति देखते हैं, सबसे शांत जानवर हमको मृग यानी हिरण दिखता है, तो यहाँ से रिलेट करिए, शांतिनाथ का प्रतीक चिन्ह मृग हिरण है। कुंथुनाथ, और इनका था बकरा था, बकरा से समझिएगा बक बक बोलने वाला, बकवास करने वाला। और कुंथु से समझिएगा कुंठा, बहुत मंद बुद्धि, कुंठित हो गया, तो कुंठू। अब कुंठू लोग बकवास करते हैं क्या? नहीं करते हैं। तो कुंथुनाथ बकवास नहीं मतलब बकरा, बकवास नहीं, बकबक नहीं मतलब बकरा। तो अरहनाथ, इनका प्रतीक चिन्ह था मछली। अरह, राह नहीं, अरह मतलब राह नहीं मिलता है जिसको, क्या करता है, मछली, छली बन जाता है, छल करता है। बहुत सारे लोगों को अच्छा रास्ता नहीं, लक्ष्य नहीं मिल पाता है, तो क्या बन जाते हैं, छली, मछली। अरहनाथ कोई राह नहीं तो मछली। मल्लीनाथ, मल्लीनाथ का था कलश, ये 19वें नंबर के थे, अरहनाथ 18वें नंबर के थे, मल्लीनाथ 19 हैं। कलश इनका प्रतीक चिन्ह था। मल्ली से समझिएगा मलिनता, मल्लीनाथ मलिनता, और कलश से समझिएगा कलेश, कलेश मीन्स दुख दर्द। तो मलिनता क्या होता है, कलेश के कारण आती है। जब कलेश आता है मलिनता आ जाती है, दोनों साथ साथ रहते हैं, मलिनता मल्लीनाथ, कलेश कलश, मलिनता और कलेश साथ साथ रहते हैं। आगे देखते हैं मुनि सुब्रतनाथ, कच्छप मतलब कछुआ इनका प्रतीक चिन्ह था, ये 20वें नंबर के जैन धर्म तीर्थंकर थे। तो मुनि सुब्रत, आप सुब्रत में है व्रत, और जब व्रत रहते हैं लोग तो कछुआ छुआ करते हैं, क्या पैर, पैर छुआ करते हैं लोग। आज भी भारतीय सभ्यता है कि जिस दिन व्रत रहते हैं उसके बाद लोग अपने से बड़ों का पैर छूते हैं। तो सुब्रत मुनि सुब्रत नाथ कच्छप कछुआ, कछुआ मतलब पैर छुआ, तो सुब्रत नाथ का चिन्ह था कछुआ। नमीनाथ, नमीनाथ इनका था नील कमल, नील कमल नमीनाथ। नील से समझिएगा, नील मतलब पानी होता है, नीर समझिएगा पानी, और नमी पानी से ही आता है ना, तो नमीनाथ इनका था नील, नीर प्रतीक चिन्ह था नील कमल। ठीक है, आगे देखते हैं नेमिनाथ, शंख। नेमी, वो नमी था, नमी नील, नील से, लेकिन नेमी इनका था शंख प्रतीक। अब नेमी से समझिएगा, नेम होता है ना नेमी, नेम धर्म होता है ना लोगों का, तो जब नेम धर्म की कोई बात होती है तो शंख बजाया जाता है, शंख बजा के उसको कार्य को शुरू करते हैं तो नेमीनाथ का नामकरण होता है। तो शंख बजा के मतलब नेमीनाथ का प्रतीक चिन्ह है शंख। पार्श्वनाथ, इनका प्रतीक चिन्ह है सर्प। पार्श्व मतलब होता है सारथी, और सारथी कौन थे? कृष्ण भगवान, जो विष्णु के रूप हैं। तो पार्श्वनाथ सारथी जो थे, हमेशा आज भी कहाँ रहते हैं? हमेशा सर्प के ऊपर विष्णु भगवान जल में, समंदर में, आप टीवीओ में देखे होंगे, बैठे रहते हैं। महावीर चौबीसवें नंबर के, तो महावीर इनका था सिंह और महावीर, और जानवरों में सबसे महावीर कौन होता है? सिंह होता है। विश्वास है दोस्तों ट्रिक अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो हमारे channel crazy analysis trick को सब्सक्राइब करके, लाइक करके वीडियो को शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अगर हमारा पिछला वीडियो देखना चाहते हैं, बहुत ही बेहतरीन वीडियो, अच्छा नंबर आप ले सकते हैं यहाँ तैयारी करके, तो आप हमारे channel crazy analysis trick पर विजिट कर सकते हैं। और आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन लेने के लिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, नहीं तो बाद में खोजने पे वीडियो मिलता नहीं है और चैनल का नाम याद नहीं है तो खोजने में टाइम लग जाता है, तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद।